अब देखे ये जितने भी सारे sentences मैंने बोले है अगर आपने ध्यान से इनको सुना होगा तो हर sentence में एक ही बात हुई है पैन लेने की है ना लेकिन किसी sentence में could use हुआ है किसी में would use हुआ है किसी में can किसी में may and किसी में will है ना इतने सारे यूज हुआ है तो learners की माइन में भी यही confusion है क्यों कि हम अपने daily life में अपने surroundings में जब लोगों को speaking करते हुए सुनते है तो कोई तो कुड़ बोल रहा है कोई would बोल रहा है कोई may बोल रहा है कोई can बोल रहा है इतने सारे कि क्या है यह यह फिर जब भी हम कुछ पढ़ने बैठते है तो वहाँ पर हम क्या देखते हैं कहीं पर वुड अच्छा इस sense में use हुआ है फिर दूस वीडियो बनाएंगे उसमें जितने भी सारे मोडल से मैं धीर धीर कवर करूंगे लेकिन आज की वीडियो हमारी बेस्ट है वुड के उपर तो जितने भी सारे यूजिज होते है वुड के आज के बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा उसको लेकर और आपको है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा एंड प्लीज डू शेर एंड लाइक दा वीडियो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो वुड के बारे में सबसे पहले हमें यह जान लेना जरूरी है कि वुड को हम कहां कहां पर यूज कर सकते हैं कैसे कैसे करे है ता तीते यानि कि जब कोई सेंटेंस ता तीते पर खतम होता है वहां पर भी हम वुड का यूज करेंगे अभी आपको थोड़ा सा यह पजलिंग लगेगा कि यह मैडम ने क्या बता दे लेकिन जब मैं आपको एक एक सारे के सारे केसिस को पोपर ली अच्छे से डिस्प मैं होता है जब सेंटेंस में चाहूंगी चाहूंगा जाहोगे आएगा तब हम वोड और और गयू करेंगे अब name बैक जो आ जाता है पास्थ की हैबिट दिकाने के लिए जहां पे किया करता था चाउन करते थी COVID किया तो Więc 갖고 करते है वैं वोडüzik करते है उडिने वर्ब की था ज हम लिया होटा कि कि र्भी को सब्सक्राइक करते हैं लेकिन फे oh कर लेते हैं तो वीडियो में आप बने रही है लास तक आपको सारे के सारे यूज आज आपको समझ में आ जाएंगे सबसे पहला यूज जो आज हम करने वाले है वुड का वो है पॉलाइट रिक्वेस्ट के लिए ठीक है तो जब हमें किसी से पॉलाइट रिक्वेस्ट करनी ह और प्लेते क्या चीन लेते हैं मांगते नहीं है तो भई आप थोड़े से मैनर समय रहिए और क्या यूज करोगे कब से कल से आप यूज कीजिए वुड्यू प्लीज गिम्मी ओ पैं क्या तुम मुझे अपना पैंदे दोगे हैं या फिर इस तरीके से दूसर सेंटर सग्राम और आपको लग रहे है कि आपको सामने वाले को कहना है कि थोड़ा सा उधर हो जाएंगे ठीक है तो इस तरीके से तो जहां पर हमें पॉलाइट रिक्वेस्ट करें वहां पर वुड़ का यूज करेंगे ठीक है करेंगे चलो दूसरा देखते है पास्ट हैबिट जब हम पा हां छोटे थे तो इसकूल लेट जाया करते थे होता है ना ऐसा ही लेट जाने में बड़ा मजाता है बच्चों को बहुत मजाता है ठीक है तो क्या बता हो गया चलके कि जब हम छोटे थेicial करते करतें तो क्या थी आपकी past की habit थी अब नहीं है वह habit वından से इसंटेंस जेकिन अगर से जो Gwen शाहिए वन उप मैं वह करना हो वहाँ वह रही है तो कैसे यूज करेंगे हम इसको I would talk a lot मैं बहुत बाते किया करता था यह बहुत बाते किया करती थी दे वो टेल लाइ अब यह मत कहें न कि मैं में तो past कर यह दो विल है तो पास्ट है नहीं मैंने मैंने आपको यही बता है कि आप इनके यूजुज को देख लीजे तो प्रेशान क्या करते तो आप क्या बताओगे my friends would tease me मेरे फ्रेंड मुझे बड़ा प्रेशान किया करते थे तो यह इस तरीके से जब हमें past की habit दिखानी हो तो हम वुड का यूज करते है तो जो लिसका दूसरा यूज देखते है देखी जब sentence ता ती ते पे end होता है वहाँ प sentence टे पे अगली close कुछ भी हो लेकिन अगर एक close टव काम पुरा कर लेती तो कर लेती तो वह शयद ना पिठती इस थरीके कर देता इस तरीके से तो कैसे यूज़ करेंगे would ? इस वाला sentence मैंने बोल दिया है अगर सकता है खेंगे look सकते है तो दिया अगर औरückा यहां आता अगर यहां आटा आगे आप जो मन करें वह बना लीजे तो आगर इतने sentence में तो मैं तुम्हारी साहता करता तो इस तरीके से जब सेंटेस होता ती ते पर होते हैं तो तब हम वूड का यूज करते हैं होप संचमा आया होगा चलो दूसरा देखते हैं जहां पर सेंटस में चाहूंगा चाहूंगी चाहूगे sentence आ जाते हैं जैसे क्या तुम वहां जाना चाहूगे मैं तुम्हारे साथ चलना चाहूँगा तुम्हें कुछ बताना चाहूँगा इस तरही के से ठीक है तो जब ऐसे sentences आते हैं जो चाहूँगा चाहूँगी चाहूँगे पैंड होते हैं तो I would like to go there, क्या करूँगा, मैं वहाँ जाना चाहूँगा, I would like to play with you, मैं तुम्हारे साथ खेलना चाहूँगा या तुम्हारे साथ खेलना पसंद करूँगा, तो पसंद करूँगा या फिर चाहूँगा, same ही बात होती है, ठीक है, तो इस तरीके से हम बहुत साई sentence बना सकत होगे, would you like to take tea, इस तरीके से, या फिर अगर हमें negative बनाना हो, तो negative मैं क्या हो, गबूर के बाद नोट आ जाएगा, मैं चाहे लेना पसंद नहीं करूँगी, I would not like to take tea, ठीक, तो यह सारा का सारा concept था, तो जिसमें अगर तातीते sentence में आता है, और यहीं पर sentence होता है, तो भी वर्ब की third form, तो यूज हो जाएगा, would have verb third, तो देखे, जहां पर भी किया होता, लिया होता, चुका होता, sentences में आ जाते है, वहाँ पर वर्ब की third form का यूज किया जाता है, जैसे, अगर तुमने काम पूरा कर लिया होता, आगे जो भी, हैना, कर लिया होता, तो शाय तुम से स्कूल चला गया होता, यह चुका होता, अगर तुमने पाठ याद कर लिया होता, अगर तुमने उसे ना पीटा होता, तो इस तरीके से लिया होता, किया होता, चुका होता, तो जब sentences में यह सारे के सारे आ जाते, तब वहाँ पर हम would have and verb की third form का यूज करते हैं, तो completed the work, अगर तुमने काम पूरा कर लिया होता, next, if he would have gone to school on time, अगर वह time पर school चला गया होता, यह जा चुका होता, तो अगर वह time से school जा चुका होता, यह फिर वह time से school चला गया होता, आगे जो भी merge sentence बना तकते, तो अगर इस तरीके से sentence में इन सब की sense निकल कर आते हैं, तो हम अपने daily life में बहुत गलत बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, देखिए, मैंने बोला, उसने कहा, कि मैं school नहीं जाओंगा, तो हम क्या बोलते हैं, he said that he will not go to school, तो अगर हम यह बोलते हैं, यह हम बिल्कुल incorrect sentence बोलते हैं, क्यों, क्योंकि जो पहली close है, वो किस में है, past में है, त यह past tense है, यह close किस में है, past में है, तो I said that I would not help you, कि मैं तुम्हारी help नहीं करूंगा, अगर यहाँ पे आप I will कर दोगे, I will not help you, तो वो sentence totally incorrect हो जाएगा, वो direct sentence हो जाएगा, लेकिन हमें क्या करना, indirect sentence में will का would कर देंगे, next, they said, उन्होंने कहा, जब यह वाली जो close है, past में ह तो next close भी हमारी past में होगी, और will का क्या हो जाएगा, would हो जाएगा, they said, उन्होंने कहा, they, that they would play, कि वो खेलेंगे, उन्होंने कहा कि वे खेलेंगे, ठीक है, तो इस तरही कि ऐसे past की, जब हम बात करते है, will के past की, तो would हो जाता है, यह याद रखिये, next, would, कर जो use होते है, possibility को show करने में भी होता है, आप देखिए, possibility को show करने के लिए और भी models है, जैसे कि can, can जो होते है, वो भी possibility को show करती है, may, may भी possibility को show करते है, लेकिन, यहाँ पे हम कर रहे है, would, would भी possibility को show करते है, जब बहुत कम possibility होती, किसी चीज की, तो तब वहाँ पे हम would का use करते है, जैसे टोट को आप बार मत जाओ इसे टच मत कर तो आपको पॉसिंबलिटी दिखानी तो क्या करना है आपको वॕ का यूज ऑगया होगा यह निकtonya पर आप जितने भी सारी सारी केसिज है वो हमने सारे के-सारी कर लिए है और होब वो आपको सारे के सारे समझ में आ गए होंगे, अगर आपको एक बार में ना समझ में आ थो वीडियो को दो बार देख लिजेए, लेकिन ये सारा सारा वुड का कॉंसेप्ट आगर आपने क्लियर करिया तो आपकी राइटिंग स्किल भी इंपरूव होगी उससे, और आपकी जो speaking है वो भी काफी effective हो जाएगी और आप अपनी जो speaking है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से अपने आपके जो views है वो present कर पाओगे क्योंकि अभी तक तो पता ही नहीं था ना कि would हम कहां कहां पर use करें तो जब आपको पता चल गया है तो आप अपने views को अपनी conversation को औ और भी ज्यादा क्या कर सकते हो impressive बना सकते हो by using wood ठीक है तो ठीक है बस आज के लिए इतना ही मिलते है next video में till then bye bye stay healthy and keep learning